Hey guys, welcome back to Soul tournament and update video. And match में जाने से पहले बहुत सारे अपडेट आ चुके हैं, तो पहले थोड़ा सा लाइक अपडेट की बात कर लेते हैं, उसके बाद हम जाएंगे मैच में। तो जो हमारा फर्स्ट अपडेट है, फाइनली लाइक एक इंटरनेशनल टूर्नामेंट होने वाला है। लाइक इंटरनेशनल टीम्स नहीं जाएगी, जो इंटरनेशनल टीम्स है वो इंडिया में आएगी। और जो ये टूर्नामेंट होगा ये करा रही है इंडियन गवर्नमेंट, और इंडियन गवर्नमेंट के साइड से आपको ये टूर्नामेंट देखने को मिलेगा। एंड ये टूर्नामेंट होने वाला है गोवा में। एंड जो ग्रैंड फाइनल है वो आपको ट्वेंटी से ट्वेंटी फोर नवंबर में देखने को मिलेगा। और बाकी जो इसका क्वार्टर फाइनल है, सेमीफाइनल है, ये स्ट्रीम होगा यूट्यूब पे। बाकी जो रोड मैप है वो आप देख सकते हो, जिसमें से आपको ट्वेल्व इंडियन टीम्स देखने को मिलेगी और फोर इंटरनेशनल टीम्स आपको देखने को मिलेगी जो कि इंडिया आएगी। एंड वो टीम्स पीएमजीसी से नहीं रहने वाली है, जैसा कि ई स्पोर्ट्स न्यूज़ बॉय ने बताया वो पीएमजीसी से नहीं रहेगी, मे बी कोरियन या मे बी मंगोलियन, जैसे कि जो लीक्स आ रहा था। देखते हैं अभी जो भी लाइक नेक्स्ट अपडेट होगा इसके रिगार्डिंग वो आपको मिल जाएगा। बट ये आपको टूर्नामेंट नवंबर में देखने को मिलेगा। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये जो टूर्नामेंट है वो इंडियन गवर्नमेंट करा रही है। और uh, बाकी देखते हैं ये टूर्नामेंट में जो जो भी होगा वो आपको अपडेट मिल जाएगा। बाकी आपको क्या लगता है, क्या टीम SouL ये टूर्नामेंट खेलेगी? वैसे अगर ये इंडियन गवर्नमेंट करवा रही है तो मोस्टली ये टीम SouL खेलने वाली है। वैसे अभी कुछ अपडेट आया नहीं है, बाकी देखते हैं जैसे ही कुछ अपडेट आएगा वो आपको मिल जाएगा। एंड जो क्वालिफायर सेमीफाइनल के मैचेस होंगे ये भी आपको यूट्यूब पे देखने को मिल जाएगा। तो अगर टीम SouL खेलती है तो मज़ा आएगा। और बाकी यही था इंटरनेशनल टूर्नामेंट का अपडेट। बाकी जो हमारा नेक्स्ट अपडेट है वो ये है कि सौम्य भाई एंड निंजा भाई ऐसे ट्वेल्व के बूट कैंप पे आ गए। एंड सौम्य भाई का क्या रिएक्शन था ऐसे ट्वेल्व के बूट कैंप को लेकर वो आप आगे देख सकते हो।
Old boys are back guys. हटो एक मिनट आएगी भाई। एक वो लगा हुआ है गाड़ी चलाने में और एक ही एमवीपी निंजा।
बूट कैंप कैसा लगा हमें? मस्त बूट कैंप एकदम मजा आया। हम्म गेमिंग हाउस कैसा लगा? बढ़िया है, बहुत बढ़िया है, मजा आया।
बाकी जो हमारा नेक्स्ट अपडेट है वो ये है कि जो कि अभी लाइक बी एम पी एस के मैचेस हो रहे हैं, अभी वीक टू का जो ग्रुप्स है वो आ चुका है। एंड आप जो ग्रुप्स है और मैचेस है वो आप देख सकते हो सभी ग्रुप का। एंड जो डेट है वो आपको नीचे देखने को मिल जाएगा साइड में, लेफ्ट कॉर्नर में देख लेना। आपको जो मैचेस है, जो ग्रुप्स है उनके जो डेट रहेंगे वो आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी जो हमारा नेक्स्ट अपडेट है वो ये ई स्पोर्ट्स अवार्ड को लेकर है। तो आपको बताइए मॉडल भाई नॉमिनेट हुए थे e sports personality of the year में। तो मॉडल भाई उसमें अभी हैश टैग टू आया है। एंड I think मुझे लगता है बैक टू बैक ये हैश टैग टू है। जैसे कि कंटेंट ऑफ द ईयर में ऐसे dual back to back top पे रहा है, वैसे मॉडल भाई बैक टू बैक हैश टैग टू पे पर्सनालिटी ऑफ द ईयर में रह चुके हैं और ये बार भी हैश टैग टू आया मॉडल भाई। तो ये था कुछ अपडेट। बाकी आपको ये वीडियो में टीम SouL के आज के कुछ अच्छे फाइट आपको देखने को मिलने वाले, फाइट क्लचेस आपको देखने को मिलेंगे स्क्रिम्स के। तो चलते हैं हम सीधा मैच की तरफ। एंड मैच में जाने से पहले चैनल पे जो भी नया सब्सक्राइब कर देना। जो हमारा गोल है वो है सिक्सटी के सब्सक्राइबर का। एंड ऑलमोस्ट मुझे लगता है वन फोर्टी या वन थर्टी सब्सक्राइबर चाहिए, तो हो सके तो आज कर देना कैसे भी। बाकी चलते हैं हम सीधा मैच की तरफ।
अपनी जी जान लगाकर खेलते नजर आते हैं और अपना जब भी इनको पता है ना कि जोन एक हार्ड निशान है, और अब ये भी जानते हैं कि अगर यासनाए को क्लियर कर दिया तो अच्छे खासे फिनिशर्स तो अपने नाम मिलेंगे ही मिलेंगे और कार्य और भी आसान हो जाएगा। और देखिए कितना फ्रीली मूव कर रहे हैं, मानो कि कंप्लीट प्लेयर यहाँ पर जो बोला जाता है वो पंख हमको देखने को मिलते हैं। बट टीम iqoo soul दूसरी तरफ मान्या, ये ऑलराउंडर गुरु खिलाड़ी है। नाम यहाँ पर जरूर लोग कहते हैं कि आईजीएल है, आईजीएल है, बट ये सब कुछ करना जानते हैं। पंख और मान्या मेरे हिसाब से दो मोस्ट यहाँ पर जो कंप्लीट प्लेयर्स हैं, बात कर ले वन we one में भी बहुत ज्यादा रिलायबल रहते हैं, लेकिन अभी फिलहाल देखा जाए रोनी पाजी सीधा स्लैम इन करने के लिए समय तैयार देखने को मिलेंगे। वन we one का सिनेरियो था, नकुल जरूर डाउन हुए बट उतनी ही जल्दी एक कवर भी देखने को मिला। बोला जाता है team work is equal to dream work, और सही मायनों में सही समय पे टीम वर्क अगर आ जाए, प्लेयर्स आपके नजदीक आ जाए, आपके जो साथी हैं बहुत करीब आ जाए, तो चीजें अक्सर जो है आसान हो जाती हैं। टीम iqoo soul के ऊपर जो प्रेशर आप बिल्ड करना तो चाहते हैं, लेकिन अगर आप एक एक करके आएंगे, एक एक करके आपको सडनली जो है बाहर कर दिया जाएगा। रोनी के ऊपर ऑलरेडी वो मोलोटॉव लगी हुई थी, लेकिन उसके बावजूद इन्होंने एक वन we three कर दिया और ये दर्शाता है हो चुकी है। और यहाँ से एक और खिलाड़ी खोने की मुझे नहीं लगता बिल्कुल भी जो गुंजाइश है वो बची है। एक और खिलाड़ी अगर आप अपना खोते हो तो समस्याएं बढ़ती नजर आएंगी। बट निंजा की एचपी ऑलरेडी काफी ज्यादा फिलहाल मैं बोलूंगा देखिए कम कर दी गई है, बट नकुल इन सब के दौरान जानबूझ के व्हीकल्स बहुत ज्यादा करीब से निकालने, काफी जो वो डिस्ट्रैक्शन है क्रिएट कर सके। और लीजिए एक खिलाड़ी को डाउन जरूर करा, लेकिन स्टिल डाउन कर दिया जाएगा। बट टीम सिली स्पोर्ट्स एक बेहतर अपॉर्चुनिटी थी इस बार वाइप आउट करने की, बट वो एक खिलाड़ी की जो कमी है वो खली, क्योंकि नकुल और मान्या ऑलरेडी उनका फोकस यही था कि किस प्रकार से चारों यहाँ पर जो गढ़ है वो बना चुकी है। बट दूसरी तरफ टीम एक्सपार्क के प्लेयर्स वो कब उतरेंगे फाइट्स में, क्योंकि जब जब टीम एक्सपार्क फाइट में आती है तो एक अलग स्पार्क देखने को मिलती है। बट टीम iqoo soul की अगर बात कर ली जाए तो वो भी ना बहुत बखूबी तरीके से रुक कर soul भी आ चुकी है। तो कुल मिलाकर टीम एक्सपार्क, टीम टीआरएफ, कोई भी टीम अब अपने आप को गुरु सेफर साइड्स में नहीं पा रही। और टीम iqoo soul के प्लेयर्स मान्या वो कह रहे हैं ठीक है आप लोग आपस में भिड़ते रहिए, मुझे अभी के लिए उतनी ज्यादा इंफॉर्मेशन है against the team Xspark, but वहां से बच बचा कर निकले जरूर, बट रोनी का सामना करना पड़ेगा गुरु। और रोनी हमने देखा है क्लचेस करने में माहिर है। एक खिलाड़ी को तो चलिए दो प्लेयर जरूर मौजूद है, लेकिन मैं समझता हूं अगर ये अपने नजदीक किसी को नहीं आने देते then I am pretty much sure यहाँ पर जो बाजी अपने नाम कर सकते हैं। बट रोनी की बात करें वो एक खिलाड़ी नहीं चलिए भाई, दोनों प्लेयर्स को शट डाउन करते नजर आएंगे। और मैं इसी बारे में बात कर भी रहा था, मानो कि एक सही ठिकाने में गिरता तो भाई समस्याएं जो है वो काफी ज्यादा बढ़ सकती थी। बट खैर अभी के लिए मुकाबले की बात कर ली जाएगी, जो प्लेयर्स हैं वो कंप्लीटली फिलहाल देखिए वेट करते नजर आ रहे हैं। दो सौ सैंतीस मीटर फिलहाल जोन की तरफ बढ़ना पड़ेगा। बट दूसरी तरफ टीम iqoo soul की बात कर लें तो अगेंस्ट the team TRF पिछले मुकाबले में भी एक क्षण ऐसा लगा था कि जहां पर हमको ये दोनों टीम्स आपस में भिड़ती हुई नजर आ सकती हैं, बट वहां से चीजें जो है वापस से टीम टीआरएफ के प्लेयर्स दूर चले गए थे। टीम iqoo soul एक अलग रास्ता यहाँ पर उन्होंने अपना लिया था, बट रोनी की निगाहें तो कंप्लीटली अराइज के ऊपर है ही है।
और आइस को क्या डाउन यहाँ पर कर सकेंगे, ये देखने वाली बात है। But team iQOO soul still जीतने की यहाँ पर इस बैटल को प्रबल दावेदारी देखिए अपनी जो पेश है वो करती जरूर नजर आई। बट ये ग्रेनेड, एक क्षण ऐसा लगा कि शायद जो है डाउन कर दिया। समय है वो रह जाने वाला है। शेष राइस की बात कर ली जाए, उनका भी फिलहाल चलिए एलिमिनेशन जो है देखने को मिल जाए।
लेकिन it's like impossible to survive और लग तो ऐसे रहा है, डॉट एच भी रह चुके हैं। टीम iqoosoul का भी नजर इनके ऊपर पड़ेगा जरूर, क्योंकि वो राइट साइड में, लेकिन जादू की तरफ से वो व्हीकल ब्लास्ट की गई। I don't know कब एलिमिनेशन हुआ, लेकिन मैंने कहा था नौ भी देख लीजिए वहां पे फिनिश ऑफ किए जा चुके हैं iqoosoul की तरफ से। भाई तीन तीन चार चार टीम्स की तरफ से फायर किया जा रहा है। टीम iqoosoul ने चलिए एक फिनिश निकाला जरूर, और टीम जेनेसिस का इस मैच से सफाया हो सकता था, लेकिन हेल्यूजा जो है वो अपने आप को यहाँ से बचा के निकाल चुके हैं। फाइट्स नहीं होती है तो नहीं होती है, वीकेंड ही ऐसा मैप है और जब होती है तब आप दिखा नहीं सकते, इतनी ज़्यादा फाइट्स हो जाती है। अब थोड़ी देर के लिए प्लेयर्स अलाइव है और iqoosoul का यहाँ पे पुश आ चुका और निंजा सबसे आगे अपने हाथों में ग्रेनेड को कर चुके हैं। शायद वो ग्रेनेड से एक हाथ नॉक निकाल पाए और एक मौका निकालना पड़ेगा। चलिए इंसीडियस पहुंचे, नॉक डाउन किया उन्होंने रोनी को और इंसीडियस भाभी नॉक हमें देखने को मिला नकुल की तरफ से finish off confirm and Ninja का वो नॉक कहीं ना कहीं इस टीम को जरूर थोड़ा सा फायदा देता हुआ दिखाई देगा। और ऑब्वियस सी बात है, टीम हैदराबाद हाइड्रास के पास सिर्फ तीन ही प्लेयर्स बचे हुए थे, तो उनमें से एक तो निंजा डाउन कर चुके हैं एंड देखने को मिला। और अब टीम iqoosoul को अपने तीन प्लेयर्स के साथ फाइट्स लेनी पड़ेगी। कभी कभी मेरे प्रेडिक्शन सही साबित हो जाते हैं और एक और ग्रेनेड डाला जिसमें नकुल फिनिश ऑफ, क्योंकि जिस तरीके से टीम iqoosoul के एक साथ प्लेयर्स बैठे थे ना, वो लूट करने की कोशिश कर रहे थे, कुछ ना कुछ ऐसा इंडिकेशन आ ही रहा था कि उस टीम के प्लेयर एक हाथ डाउन हो सकते हैं। लेकिन आप देख लीजिए रॉनी यहाँ पे सामने आएंगे, विकेट की बात करना चाहते हो स्मोक्स की तरफ से यहाँ पे अंदर घुसते हुए दिखाई दे रहे हैं और डायरेक्टली ब्लाइंडली पुश करना विकेट के लिए बहुत गलत होने वाला है। स्कूबा की बात करना चाहता हूँ, देख लीजिए व्हीकल में बैठे डॉट एच भी हो चुके थे, अगेन यहाँ पे हेल्थ को बूस्ट किया एंड अगेन पुश करने की कोशिश करेंगे एंड मान्या घुटनों पे। टीम iqoosoul यहाँ पे बहुत ही गलत तरीके से दबती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन ये ग्रेनेड, ओ हो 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 हो, ये ग्रेनेड देख लीजिए, मैंने कहा था ये कुछ जवाब देगा और ग्लिच एक्स की टीम उस ग्रेनेड के लिए तैयार नहीं थी। विकेट वहां पे डाउन हुए, निंजा एक अकेले और एक लास्ट प्लेयर, और नहीं इनके साथ एक और प्लेयर थे, लेकिन एट लास्ट निंजा ने अपनी टीम को लास्ट में बचाया एक वन वन की फाइट्स करके। टीम ग्लिच एक्स का एलिमिनेशन यहाँ पे हो चुका है। फिर अगेन ग्रेनेड्स का इस्तेमाल कर रही है। क्या टीम iqoosoul इन दोनों टीम्स के फाइट्स में इन्वॉल्व होकर कुछ फायदा उठा सकते हैं? और हाँ, मैंने जैसे कहा मान्या ने देख लीजिए वहां पे आलू को डाउन किया एंड अब तक फिनिश ऑफ नहीं हुआ, डॉट एचपी वो रह चुके हैं, लेकिन फिनिश ऑफ कंफर्म फाइनली मान्या की तरफ से। टीम एफ iqoosoul सिर्फ चार टीम्स इस मैच में और तीनों की तीनों टीम्स यहाँ पे जोन के अंदर, और चौथी भी है अगर मैं न्यूमन की बात करना चाहता हूँ। लेकिन चलिए iqoosoul तो यहाँ पे एफएस के साथ फाइट्स लड़ सकती है और नंबर वन एक्सी स्पोर्ट्स की बात करना चाहता हूँ, उनकी न्यूमन के साथ फाइट शुरू हो चुकी है। हिटमैन वॉक प्लेयर है जो कि अब iqoosoul के ऊपर पुश करना चाहते हैं। निंजा के साथ एक वन we one की फाइट्स हो सकती थी, लेकिन वो प्रॉन है, वहां से थोड़ा सा, ओ my God, ये ग्रेनेड मान्या का हिटमैन को नॉकडाउन करेगा। और इस मैच में अगर मैं बात करूं, मान्या जो कर रहे हैं सारी की सारी चीज उनके फेवर में जा रही है। इससे पहले भी बहुत बार ग्रेनेड्स किया उन्होंने और बहुत बार वहां पे टीम्स को डैमेज दिया है, और उसी का नतीजा है कि iqoosoul अपने खाते में नौ फिनिशर्स निकाल चुके हैं। लेकिन इस बार नेट नहीं थी, इस बार गन था, कवर नहीं था, एंड वॉल के ऊपर बैठ के ट्रेस गॉड ने डाउन करते मान्या को फिनिश ऑफ कर दिया। रॉनी विजार्ड की तरफ से फायर किया जा रहा है, सामने टीम iqoosoul के प्लेयर्स यहाँ पे आ चुके हैं। एक नॉकडाउन करना पड़ेगा टीम एफएस को, या फिर एक नॉकडाउन करना पड़ेगा iqoosoul को पुश किया जाएगा और विजार्ड अपने घुटनों पे टीम iqoosoul की बात करना चाहता हूं, दोनों प्लेयर्स को on the spot finish off किया गया। पहले रॉनी एक प्लेयर को डाउन किए एंड सेकेंड प्लेयर को भी रॉनी यहाँ पे डाउन किए, कुछ समझ में नहीं आया। एंड रॉनी ने वहां पे कुछ तो ब्लास्ट किया, भाई क्या हुआ वहां पे? दोनों के दोनों प्लेयर्स यहाँ पे iqoosoul के फिनिश ऑफ हुए। से जंप किए ना हो, अपने प्लेयर्स कहीं ना कहीं मिली ना हो, मतलब लाइक टीम गॉडल क्रो के तरफ से एक फिनिशर्स यहाँ पे आता हुआ दिखाई दे सकता है। एंड पार्थ वाइटी वो प्लेयर है जिन्होंने वन फिनिशर्स निकाले। टीम गॉडल क्रो के पास यहाँ पे चारों के चारों प्लेयर्स इनके आपको अलाइव दिखाई दे रहे हैं। एंड उतरती उन्होंने जो फिनिश ऑफ निकाला वो कौन सी टीम का, और ये देख लीजिए I N C, I N S के प्लेयर्स भी यहाँ पे डाउन हो रहे हैं। सिवेंशु वहां पे डाउन किए गए थे, सॉरी 47 डाउन किए गए थे एंड उनका भी एलिमिनेशन कंफर्म टीम जीत होता हुआ दिखाई देगा। और उनके लिए तो आखिरी फाइट इस मैच की रहेगी। ओजी को देख लीजिए, वो पिक एंड हाई रीच पे जाना चाहते हैं, वहां पे प्लेयर्स डाउन और टीम 22 की बात करना चाहता हूँ, एग्जैक्टली टीम 22 को इस मैच से बाहर भेजा गया। एक्सिन ओपी उनके लास्ट एंड आखिरी प्लेयर थे। अब iqoosoul जैसे ही यहाँ पे पहुंचे, इनके सामने एक और टीम है जिनके साथ एक्चुअली 22 के प्लेयर्स फाइट कर रहे थे। Team secret slot number 23, Ronnie को एक नॉक निकालने की जिम्मेदारी है, सबसे आगे फ्रंट खेलते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक नॉक निकालेंगे तो शायद प्रहार किया जा सकता है पीछे से, लेकिन अगर iqoosoul की तकनीक की बात करूं, कुछ और इरादे भी हैं, कुछ और भी रणनीति यहाँ पे अपनाई जा रही है। दो प्लेयर फ्रंट से आने की कोशिश कर रहे हैं एंड बाकी के दो प्लेयर्स को देख लीजिए, वो बैक साइड से पुश करना चाहते हैं। एंड क्या सच में सारे के सारे प्लेयर्स यहाँ पे पीछे ही जाने की कोशिश करें? अभी के लिए थोड़ा हाई रीच का एडवांटेज जो है वो डिसएडवांटेज कुछ कुछ भी ऐसा नहीं है। दोनों टीम्स के यहाँ पे सेम प्लेसेस पे यहाँ पे आपको दिखाई दे सकते हैं। और चलिए सबसे आगे शेर और उनके जस्ट यहाँ पे फ्रंट में नकुल, एंड नकुल वो पहला नॉक छोटा शेर का निकालेंगे और अब टीम सेक्रेट के पास मुझे लगता है सिर्फ दो मात्र प्लेयर हैं। नकुल के फिनिश ऑफ होते एलिमिनेशन उनका कंफर्म हो चुके हैं और तीन चार फिनिशेस निकाले आराम से वो दस किल का जो टारगेट होता है वो कंप्लीट किया जाएगा। लेकिन अभी के लिए कुछ टीम्स के यहाँ पे फाइट्स लड़ती हुई दिखाई दे रही, कुछ टीम्स के यहाँ पे जीतने और कुछ टीम्स के यहाँ पे हारने वाली है। ओ हो हो हो, ये दोनों टीम्स की फाइट्स हो ना हो, लेकिन iqoosoul आज बहुत एग्रेसिव मोड में खेल रहे हैं। छह फिनिशेस इस टीम ने निकाला है और मैं देख रहा हूं कि ये घूम घूम के कोई भी जगह पे स्टे नहीं कर रहे हैं। अगर मैं दोपहर के मैचेस की बात करना चाहता हूं उसमें कंप्लीटली अपोजिट चीज दिखाई दे रही थी इसके बदौलत, मतलब उसमें स्टे कर रहे थे, जोन के बाहर कहीं ना कहीं थे, धीरे धीरे आगे बढ़ रहे थे और अब फोर एम की नैया टीम iqoosoul के प्लेयर्स यहाँ पे डुबाते हुए दिखाई दे रहे हैं। टीम ट्वेंटी थर्ड के भी एंड फाइनली 688 मीटर का डिस्टेंस, लेकिन वो डिस्टेंस ट्रैवल वो टीम करेगी, सर्वाइव करेगी। और ये देख लीजिए iqoosoul के दोनों प्लेयर्स वहां पे गए एंड दोनों के दोनों अपने घुटनों पे। नकुल के ऊपर जिम्मेदारी एंड ब्लैक रॉनी का तो एलिमिनेशन हो चुका है मेरी जान। एक वन we one की फाइट सेक्रेट के साथ, ग्रेनेड है हाथों में, मॉली हाथों में, इस्तेमाल करना चाहिए, एक ऑप्शन है आपके पास। अगर मैं सेक्रेट की बात करना चाहता हूं क्या उनके हाथों में कुछ है? ओ my God, ये क्या हुआ? खुद के ग्रेनेड से।